दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका डीमैट अकाउंट है तो उस डीमैट अकाउंट को आप CDSL में किस तरह से Registered कर सकते हो। दोस्तों, आपको मैं एक बात बता दूं कि डीमैट अकाउंट आपका चाहे किसी भी कंपनी या किसी भी ब्रोकर के साथ हो, आपको अपना CDSL के साथ उसको Registered ज़रूर करना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कंपनी हमारे जो शेयर है उनमें हेर फेर कर देती है, तो वही शेयर माने जाएंगे जो CDSL के साथ, जो CDSL की वेबसाइट में हमारे को शो करेंगे। तो इसलिए आपका चाहे कितनी भी विश्वसनीय कंपनी में ब्रोकर के साथ डीमैट अकाउंट क्यों न हो, आपको जो है CDSL के साथ अपने आप को Registered करके और आपको जो शेयर है उनका मिलान करना है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के ऊपर चर्चा करेंगे, यही जानेंगे कि हम CDSL के साथ अपने डीमैट अकाउंट को किस तरह से Registered कर सकते हो। तो इसके लिए बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ, वह सीखते हैं Registered करना। CDSL के साथ डीमैट अकाउंट को Registered करने के लिए गूगल या फिर क्रोम ब्राउज को ओपन करना है। वह ओपन करने के बाद आपको इसमें टाइप कर देना है CDSL। जैसे ही आप CDSL type करोगे तो CDSL का इस तरह का पेज खुल के आपके सामने शो हो जाएगा। और अभी इसमें जो सबसे टॉप में CDSL की वेबसाइट है फर्स्ट में, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये वेबसाइट इस तरह से खुल के मेरे सामने शो हो जाएगी। अभी जो इसमें लॉगिन का ऑप्शन है उसके ऊपर मेरे को क्लिक कर देना है। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो इसमें कई ऑप्शन शो हो जाएंगे। तो हमारे को सबसे जो फर्स्ट में ऑप्शन है new system my easy B O oblique C M oblique D P, इसके ऊपर क्लिक करके और नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन है लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। अभी अगर हमने पहले से Registered है तो यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के हम लॉगिन हो जाएंगे, परंतु हम अगर Registered इसमें होना चाहते हैं तो जो सबसे फर्स्ट में है to register for easy click here, यानी इसमें Registered होने के लिए यहाँ क्लिक करें, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही हमारे सामने एक इस तरह का पेज खुल के शो हो जाएगा। अभी इसमें फर्स्ट में जो बी ओ I D है और नीचे पासवर्ड, बी ओ I D में जो हमारा डीमैट अकाउंट नंबर है वो नंबर हमारे को इसमें बी ओ I D की जगह एंटर कर देना है। और जो पासवर्ड है, पासवर्ड में हमारे को हमारा पिन नंबर और date of birth, date of birth ये दोनों चीज़ें हमारे को एंटर कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ Date of birth में आपको डे और मंथ ही इंटर करना है और नीचे जो चेक बॉक्स है I am not a roboto, इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर और नीचे जो चेक बॉक्स है क्लिकिंग रजिस्टर, इसके ऊपर क्लिक करके और जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है। जैसे ही हम ये प्रोसेस करेंगे वैसे ही हमारा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डाल के हमारे को कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही हम कंटिन्यू करेंगे तो नेक्स्ट पेज में इस तरह का जो है पेज शो होगा। अभी इसमें ये, ये जो डिटेल है ये डिटेल हमारे को इसमें पूरी की पूरी डिटेल फिलअप कर देनी है और उसके बाद में आगे का जो प्रोसेस करना है। जो ये डिटेल दिखाई दे रही है ये डिटेल हम एक एक करके और हमारे को इसमें डाल देना है और नीचे जो कंटिन्यू का ऑप्शन है कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले हमारे को एक यूज़र आईडी बनाना है, तो यूज़र आईडी कोई भी हो। इसके बाद में पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड और नीचे सिक्योरिटी क्वेश्चन। सिक्योरिटी क्वेश्चन हम इसमें जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे तो कई सिक्योरिटी क्वेश्चन हमारे को शो कर देंगे। उसमें आप एक जो आपको अच्छा लगे वो क्वेश्चन सेलेक्ट करके और इसके बाद में योर आंसर और कंफर्म आंसर, एक आंसर हम लिख लेंगे, रख लेंगे, ताकि ये सिक्योरिटी पासवर्ड जब हम पासवर्ड भूल जाएंगे तब पासवर्ड को अनलॉक करने के काम आएगा। और फिर जो कंटिन्यू का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि रजिस्टर सक्सेसफुली रजिस्टर, यानी हम इसमें जो है सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुके हैं, यानी हमारी की यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट हमने कर लिया है। वो यूज़र आईडी और पासवर्ड लगा के आप जो है CDSL में जो अपना जो भी आपका है, जितने आपके शेयर है डीमैट अकाउंट में, उनको आप बड़ी ही आसानी से चेक कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों आपको चाहे किसी भी ब्रोकर के साथ आपका हो, आपको ज़रूर इसमें रजिस्टर्ड करके और अपने शेयर का जो होल्डिंग है उसको चेक करना है, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा न हो क्योंकि ब्रोकर कभी-कभी क्या करते हैं कि ब्रोकर पासवर्ड लगा के और शेयर को ट्रांसफ़र भी कर लेते हैं, तो हमारे को समय-समय पर इनको चेक भी करते रहना है कि जो मेरे जो दिखा रहे हैं डीमैट अकाउंट में उतने शेयर है या फिर नहीं है। तो दोस्तों ये था CDSL में रजिस्टर्ड होने का प्रोसीजर। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.